Hello everyone, welcome back to my channel. तो दोस्तों आज मैं आपके साथ जो है वो बट सावित्री व्रत स्पेशल एक वीडियो लेकर आई हूँ। सो मेरे पास बहुत सारे लोगों का कमेंट आया था कि दीदी आजकल आप शॉपिंग नहीं शेयर करती हैं, जीजा जी कुछ दिला नहीं रहे हैं इसलिए नहीं शेयर करती हैं, या कोई और कारण है। नहीं तो भाई आपके जीजा जी बहुत कुछ मुझे दिलाते रहते हैं। अभी रिसेंटली मैंने आपके साथ एक कुर्ती का हॉल शेयर किया था और उसके बाद मैंने आपके साथ एक साड़ी का हॉल शेयर किया था और चूड़ियाँ वगैरह यहाँ मैंने काफ़ी लंबे टाइम से ख़रीदे नहीं, कोई कंगन ख़रीदे नहीं, चूँकि हुआ क्या इस घर में आने के बाद मेरा बड़ा जो मेरी अपनी अलमीरा है वो बड़ी मैस हो गई है। सो मेरे कंगन एक जगह रखे नहीं हैं, सब बहुत गंदी तरीके से मैस हो गया, तो मैं उनको एक तरह लगा दूँ और फिर मैं देखूँ कि मुझे क्या नीड है तो वो मैं परचेज़ करूँ। बट अभी मैंने चूँकि वट सावित्री का व्रत था मेरा कल, तो आपके जिया जी ने कुछ थोड़ा छोटा मोटा गिफ्ट मुझे दिलाया, तो वही मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और कपड़े में अगर बोले साड़ी, तो मैंने साड़ी नहीं ली है, चूँकि रिसेंटली मैंने साड़ी परचेज़ की थी, सो आठ हज़ार की साड़ी थी, सो साड़ी मैंने इस वजह से नहीं ली। हाँ लेकिन दो तीन कुर्तियाँ मैंने ज़रूर ली हैं, सो उनका हॉल जो है वो अलग से आ जाएगा। और सबसे पहले मैं आपको इसमें एक क्लियर कर दूँ, मेरे पास किसी का कमेंट आया था कि दीदी आप अपना मांग टीका प्लीज़ एक बार नज़दीक से डिज़ाइन उसकी शेयर कर दें और इसका क्या वेट है ये भी शेयर कर दें। सो देखिए ये मेरा मांग टीका है और ये मैं बहुत नज़दीक से आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए, I hope कि आपको अच्छे से दिख रहा हो। वैसे मैं पूरी कोशिश कर रही हूँ कि आपको अच्छे से दिखा दूँ। सो ये काफ़ी चौड़ा है, वीडियो में नहीं दिख रहा है, काफ़ी बड़ा है। जिनका माथा चौड़ा होता है उन पर ये बहुत अच्छा लगेगा। मेरा चौड़ा है लेकिन उतना चौड़ा नहीं है जितना होना चाहिए था। तो ये काफ़ी बड़ा मांग टीका है और बहुत सुंदर सी इसकी डिज़ाइन है, आप देखेंगे तो मैं कोशिश कर रही हूँ कि आपको नज़दीक से दिखा सकूँ। तो बहुत सुंदर डिज़ाइन है इसकी, एकदम क्लासिकल ट्रेडिशनल एंड एकदम मॉडर्न तरीके से जो है ये मॉडिफाई है, तो बहुत अच्छे से इसकी डिज़ाइन है और इसे आपके जीजा जी ने ही पसंद किया था। सो ये इसकी चेन है जो यहाँ तक आपको जो है, जैसे हम साड़ी का पल्ला यहाँ तक रखते तो आती है। सो आप मेरे नेल्स को अवॉइड करिएगा चूँकि अभी मैं बहुत सारे काम करके आ रही हूँ और ये वीडियो मैं आज ही शूट कर रही हूँ, कल इसे पब्लिश करूँगी। तो ये मांग टीका जो है वो इस तरीके का इसका जो है वो कुंदा है, गोल्ड का ही है, जो कि पूरा जो हम लोग बालों में फंसाते हैं, ये देखिए। और यही कहीं इसकी मोहर भी लगी हुई है, ये लगी हुई है, तो ये देखिए ये यहाँ पर लगी हुई है। सो ये कंप्लीट होलग्राम, वहाँ करें होलग्राम होल मार्क जो है वो <laughs> गोल्ड है। एक्चुअली ना आज मेरा बीपी डाउन हो गया, एक मेरे साथ घटना हो गई, मैं अभी आपको इसी वीडियो में सुना दूंगी। तो इसका वेट छः से सात ग्राम के बीच में है। सो हल्का मांग टीका ये नहीं है, थोड़ा सा वेटेड है। जी हाँ, चूँकि मैं गोल्ड पर्सनली पसंद नहीं करती, बट बिल्कुल सच है। यहाँ पे आपके मेरे हस्बैंड बैठे हुए हैं, तो क्या ऐसा है कि मैं गोल्ड पसंद करती हूँ?
नहीं बहुत तो नहीं।
आज तक मैंने कभी गोल्ड पसंद नहीं किया है। अगर मैं कुछ गोल्ड का सामान खरीदती हूँ तो यही मेरे लिए पसंद कर लेते हैं, क्योंकि मुझे थोड़ा सा <laughs> डर लगता है। तो बस मेरा पसंद इतना रहता है कि उसमें नग ना हो, कलर ना हो, सॉलिड गोल्ड हो, बस मेरी चॉइस इतनी सी होती है और कुछ नहीं, चूँकि उसकी रिटर्न वैल्यू होती है। तो ये इन्हीं ने पसंद किया है। सो ये सात छः से सात ग्राम के अंदर का ही है, ये छः ग्राम से कम नहीं है। सो मैं वेटिंग मशीन ढूंढ रही थी, मिल नहीं रही थी, तो मैं फिर आपको ऐसे ही दिखा रही थी। तो चलिए अब हम दिखाते हैं कि आपके जीजा जी ने मुझे क्या गिफ्ट किया है वट Savitri पर। तो क्या गिफ्ट दिया आपने? क्या इशारा क्या कर रहे हैं?
देखा तो नहीं।
<laughs> वीडियो में सारा थोड़ी दिखाई देता है। <laughs> तो ये कमाल है भाई, कमाल ही है। <laughs> तो मैंने बिछिए ख़रीदे अपने लिए, सो काफ़ी सारे बिछिए ख़रीदे और इस बार मैंने जो है वो बहुत सुंदर बिछिए लिए, मुझे बहुत पसंद आई है। सो I am sure कि आपको भी उतने ही पसंद आएंगे। और ये थोड़े से एक्सपेंसिव भी हैं, ये भी है थोड़ा सा। सो मैं इनकी प्राइस आपको बाद में इकट्ठा बता देती हूँ। तो ये आप देखिए, ये मैंने चार बिछिए लिए, देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं। सो आजकल इस टाइप के ऑक्सीडाइज में मिलते हैं जो कि बारह सौ तेरह सौ रुपये के आते हैं, बट वो मुझे नहीं लेने थे क्योंकि उनकी कोई रिटर्न वैल्यू नहीं होती। सो मैं सिल्वर में बहुत टाइम से ढूंढ रही थी ग्रीन एंड रूबी के कॉम्बिनेशन में, तो ये मुझे मिल गए। इनकी जो चांदी की आप चमक देख रहे होंगे, ये नॉर्मल बिछे से बहुत अलग है। और एक चीज़ मैं बता दूं, ये हंड्रेड परसेंट प्योर सिल्वर है। और इसको जब हम वापस करेंगे, दो प्रकार के सिल्वर होते हैं, तो मैं अभी आपको फ़र्क बता देती हूँ। जब हम इस वाले, ये जो बिछे मेरे हाथ में, जब हम इनको वापस करेंगे तो पूरा हंड्रेड परसेंट मेरा पैसा जो है वो मुझे वापस दस परसेंट काट के नब्बे परसेंट वो मेरा रुपया मुझे वापस दे देगा।
दस परसेंट का।
तो ये बहुत सुंदर सी इसकी डिज़ाइन है, बहुत ही सॉफ्ट होते हैं ये। और मैं ज़्यादातर यही वाले जो है वो बिछिए पहनती भी हूँ। मतलब ये जो नाइन्टी टू परसेंट सिल्वर वाले होते हैं वो, चूँकि इसमें सिर्फ दस परसेंट काटते हैं। तो एक तो आपके जिया जी ने मुझे ये गिफ्ट किए हैं। नेक्स्ट मैं आपको दिखाऊं एक और बिछिए लिए मैंने इस बार मैंने बिछिए की शॉपिंग तो ज़्यादा ही कर ली, तो ये मेरे को बोल भी रहे थे कि तुमको ज़्यादा पसंद आ गए लग रहा है। तो मैं थोड़ा सा ज़्यादा बड़े बिछिए नहीं पहनती हूँ, यूँ समझ लीजिए आप कि मैं कैरी नहीं कर पाती, सो मुझे डर लगता है कि मैं गिर जाऊँगी, तो इस वजह से थोड़ा सा छोटे ही लेती हूँ। वैसे मेरे पास हर साइज़ के बिछिए मिल जाएंगे आपको। तो एक बिछिए मैंने ये ख़रीदे इनके अंदर, और जो आप देख रहे हैं ना ये प्योर स्टोन लगे हुए हैं, मतलब ये प्लास्टिक नहीं है, स्टोन ही है। सो ये वाइट कलर में मुझे लेने थे, मेरा बहुत मन था, सो मिल गए फाइनली, तो मैंने ले भी लिया। और एक ही पीस बचा था किस्मत से, तो मैंने ले भी लिया। पका कि जो red and pink and green वाले हैं इनमें बहुत सारा था, बट इसमें एक ही कलर बचा था, तो मैंने फिर ले लिया। सो ये भी मैंने लिए और ये चार ही चार मिले हैं, वैसे मैं सोच रही थी छः मिल जाएँ। तो ये भी सेम क्वालिटी है और सेम ब्रांड से हैं। और इसके बाद मैंने दो बिछिए ये लिए, और ये मैंने दो नहीं लिए, मैंने चार लेने वाली थी, बट भैया बोले कि कोई इसमें से दो ले गया। कुछ लोग एक एक बिछिए पहनते हैं तो वो दो ले गई, तो अब दो ही बचे हैं, तो फिर मैंने दो ले लिए इस प्रकार से। और इसमें आप रिफ्लेक्ट देखेंगे पत्थर का तो बहुत स्पष्ट दिख रहा होगा, मतलब क्लियर दिख रहा होगा आपको, विजिबल हो रहा होगा।
एकदम पर्पल क्या बोलेंगे पर्पल नहीं, बैगनी टाइप का, नीले रंग का जो क्या बोलेंगे इसको। सो, उसी टाइप का ये जो है ब्लू कलर है, साइड में वाइट कलर के स्टोन लगे हुए हैं। सो, मैं इसे कुछ डिफरेंट वे में कैरी करूँगी। मैं इसे, मैं आपको दिखाऊँ मैं इसे कैसे कैरी कर लूँगी, चूँकि मैं सिंगल बिछिया नहीं पहनती हूँ, मैं तीन या दो बिछिए पहनती हूँ। सो एवरी डे में मैं दो पहनती हूँ और कभी जैसे कोई फेस्टिवल होता है तो तीन पहन लेती हूँ। तो ये जो बिछिया आप देख रहे हैं, ये देखिए, तो मैं इन्हें ना इस तरीके से पैर में कैरी करूँगी, बहुत सुंदर लगेंगे। वाइट के साथ तो कोई भी कलर ऐड कर लीजिए, ऑटोमेटिकली बहुत ही खूबसूरत हो जाता है। सो ये जो बिछिए मैंने ख़रीदे हैं, मुझे इतने बिछिए जो है वो ये तीन जोड़ी बिछिए जो है वो <laughs> मैं बताऊँगी तो हो सकता है आप लोग विश्वास ना करें, लेकिन सच यही है कि ये पैंतालीस सौ रुपये के हो रहे थे, फिर उन्होंने थोड़ा सा कम कर कर मुझे इकतालीस सौ रुपये में दे दिए। तो अब ये है कि जब भी मैं इन बिछियों को वापस करने जाऊँगी तो बिछिए पर जो जो जोड़ी है उस पर दस परसेंट काट कर वो मुझे मेरा पूरा पैसा वापस कर देंगे। तो एक जोड़ी बिछिए मैंने ये ख़रीदे हैं, ये भी मैं आपको दिखा दूँ। और इनमें मुझे मैं मुझे ये बिछिए चूँकि दान करने हैं, ये भी चांदी के हैं, बट सावित्री पे सुहाग का सामान दान भी किया जाता है। तो ये मैंने रेड कलर में लिए हुए हैं। और इन बिछियों की क्या खासियत है, जब हम इन्हें वापस करने जाएंगे तो ये फिफ्टी परसेंट पे वापस होंगे। अगर आपने इनफैक्ट थ्री हंड्रेड के लिए होंगे तो ये वन फिफ्टी के वापस होंगे, वन थाउजेंड के लिए होंगे तो फाइव हंड्रेड के वापस होंगे। तो ये इनकी रिटर्न वैल्यू थोड़ी कम हो जाती है और ये एक टाइम क्रॉस होने के बाद ना काले भी पड़ जाते हैं ना, तो यही बोल रहे थे। तो बहुत सारे लोग मुझसे पूछेंगे मैंने कहाँ से लिया, तो अमीनाबाद में ये शॉप है, काफ़ी बड़ी शॉप है इनकी। इनके यहाँ ये बिछे जो है बहुत इजीली मिल जाते हैं। सो क्या है, सुंदर श्याम, तो ये <laughs> सुंदर श्याम हमें श्याम सुंदर पढ़ने में <laughs> आ रहा था, तो सुंदर श्याम ज्वेलर्स है, इनके यहाँ से मैं लेती हूँ। काफ़ी बड़ी और काफ़ी पुरानी दुकान है। तो ये बिछिए मैं इनके यहाँ से लेती हूँ। तो ये वाले जो बिछिए हैं ये मुझे पड़ गए थे जो है वो मैंने आपको बताया इकतालीस सौ रुपये के। और बकाए कि हाँ ये थोड़े से एक्सपेंसिव है, सब लोग बोलेंगे दीदी तीन जोड़े बिछिए इकतालीस सौ के, तो हस्बैंड भी परेशान है थोड़ा उनके। लेकिन अच्छी चीज़ क्या है कि इनकी रिटर्न जो है वो आ, मुझे पॉलिसी बहुत अच्छी लगी, सो इस वजह से मैंने ये बिछिए ख़रीदे। सो ये है मुझे मेरे हस्बैंड ने गिफ्ट किए हैं। बस यही गिफ्ट किया आपने और कुछ नहीं दिलाया?
जी। कंगन है।
कंगन <laughs> कंगन भी दिलाए हैं, क्योंकि इनको पता है मुझे चूड़ियाँ बहुत अच्छी लगती हैं। तो मेरे पास ऑलरेडी वैसे कांच में चूड़ियाँ थी, तो मैं कुछ जैसे मैंने आपसे कहा ना कि मेरे कंगन बहुत मैस हो गए हैं, तो मैं अभी कुछ एक्सपेंसिव सा नहीं लेना चाह रही थी। मैं चाह रही थी कि पहले मैं उसे ठीक से सेट कर लूँ तो मुझे आइडिया लग जाए कि मेरे पास कौन सी वैरायटी अब नहीं है, कौन सी मार्केट में नहीं आई है, तभी मैं लूँगी। क्योंकि फ़ैशन हमेशा रिपीट होके आता है, तो मुझे डर था ऐसा ना हो कि मेरे पास कोई इस टाइप का कंगन रखा और मैं फिर परचेज़ कर लूँ। सो चूँकि मेरी अलमारी बहुत मैस हो गई है, आप लोग मतलब यकीन नहीं करेंगे, तो मेरे बहुत सारे कंगन ऐसे जिनका एक सेट कहीं पड़ा है, एक कहीं पड़ा है, एक कंगन कहीं पड़ा है, तो सब ऐसा ना एकदम से आ, हिंदी में कहा जाए तो एकदम बसंत हो गई है, एकदम से सब कंगन ना अजीब से हो गए। सो ये मुझे चार कंगन इन्होंने दिलाए हैं, बहुत सुंदर है ये। मतलब जितने इनकी आप ब्लिंगी टाइप के हैं, बहुत बहुत सुंदर है। सो एक्चुअल ये ब्राइडल कंगन है, बट मैं कुछ एक्सपेंसिव सा नहीं लेना चाह रही थी, थोड़ा सा लाइट सा लेना चाह रही थी, तो मैंने ये परचेज़ किया इस बार। तो मैं भी आपको इनकी क्वालिटी दिखाऊँ तो ये साइड से जो है वो कुछ ऐसे से हैं, जी हाँ थोड़ा सा ज़्यादा ब्लिंगी है ये, बट मुझे अच्छे लग रहे थे तो मैंने ले लिए। और इसमें जो है मैं आपको इसमें एक ट्रिक भी बता देती हूँ अभी। तो ये साइड से कुछ ऐसा सा लुक आएगा इसका और फ्रंट से कुछ ऐसा सा लुक आएगा। तो आप इन्हें चूड़ी के साथ, कंगन के साथ, सिंगल कंगन चाहे जैसे मन करे आपका वेयर कर सकते हैं। हाँ ये है, सिंगल पहनेंगे तो आपको इसका लुक कुछ ऐसा सा नज़र आएगा, बहुत सुंदर लगेगा और फ्रंट से ऐसा दिखेगा। अगर डबल पहनेंगे तो इसका लुक तब भी बहुत ब्यूटीफुल आएगा। सो लुक कहीं भी इसका कमज़ोर नहीं है। साइड से जो है वो आपको ऐसा नज़र आएगा, हम्म, और यहाँ से कुछ जो है वो ऐसा नज़र आएगा, ठीक है, और यहाँ से जो है वो ऐसा नज़र आएगा। सो चूड़ियों के आगे पीछे वो तो आप पर निर्भर करता है, डिपेंड करता है आप कैसे पहनना चाहते हैं। सो ये मुझे फोर का सेट जो है वो दिलाया इन्होंने, और थैंक यू सो मच इतनी अच्छी अच्छी शॉपिंग कराने के लिए। और ट्रिक ये है कि अगर आपको जैसे मुझे ये प्रॉब्लम है, मैं इन्हें ज़्यादा देर तक पहन लूँ तो मेरे हाथों में ना रैशेश हो जाते हैं। तो इसके लिए आप क्या करें, आपके पास अगर ट्रांसपेरेंट जो नेल पेंट्स होते हैं ना, वाइट कलर के एकदम ट्रांसपेरेंट होते हैं, उनको एक कोट दो कोट यहाँ पर कर दीजिए, तो ये डायरेक्ट आपकी स्किन से जो है वो टच नहीं होते हैं, फिर आपको जो है वो इन्फेक्ट नहीं करेंगे, तभी करेंगे जब वो नेल पेंट निकल जाएगी। उससे क्या होगा, इसमें कभी कभी कालापन भी आ जाता है, चूँकि ये मेटल है, कोई मतलब वो सॉलिड वाला नहीं है जो मेटल है। सो उससे क्या होगा, एक तो इसमें कालापन नहीं आएगा। ये चीज़ हमें ना मानसून में ज़्यादा देखने को मिलती है, क्योंकि उस समय मानसून बहुत अपने उस पर होते हैं और मॉइस्चर को क्रिएट कर देता है, ह्यूमिडिटी बढ़ जाती है। तो ऐसे में आप नेल पेंट लगा देंगे अगर, तो ये आपके कंगन जो है वो सेफ़ रहेंगे, काले नहीं पड़ेंगे और आपको इन्फेक्ट भी नहीं करेंगे। तो ये बहुत सुंदर लग रहे थे मुझे। आप लोगों को कैसे लगे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वैसे सब लोग बोलते हैं जिया जी की पसंद बहुत अच्छी है। हाँ, आपकी साड़ी के लिए लोगों ने बहुत तारीफ़ की। <laughs> मैंने आपको बताया नहीं था ना, सबने बहुत तारीफ़ की थी दीदी वाकई बहुत सुंदर साड़ी है। एक्चुअली मैं थोड़ा सा पिंक अवॉइड करती हूँ तो मैं उसे डर रही थी, और मैं सच बताऊँ तो मैं उससे अब भी डर रही हूँ, ऐसा नहीं है, लेकिन जब लोगों ने कहा कि नहीं साड़ी बहुत अच्छी है तो थोड़ा सा कॉन्फिडेंट बढ़ गया। तो मैं सब पहन के आप लोगों को जल्द ही दिखाऊँगी, बहुत जल्द। और एक कंगन का सेट मुझे ये दिलाया है इन्होंने, और ये भी बहुत ब्लिंगी सा है, बट इसका लुक ना कुछ डिफरेंट है। इसको जब आप पहनेंगे तो ये चूड़ी और कंगन का एक सेट लग रहा है। सो सिंगल कंगन ये है, और आप देखेंगे, दो मिनट वेट कर लें, तो ये फ्रंट से कुछ ऐसा सा लग रहा है, अंदर गोल्डन है और यहाँ पर सामने से आप देखेंगे तो कुछ ऐसा सा लग रहा है, ठीक ना, कुंदन का। तो इस टाइप का कंगन जो है वो ये है, बहुत सुंदर कंगन है ये। और अभी मैं आपको हाथ में डाल हाथ में डाल के दिखा देती हूँ। तो ये पहनने पे ना इसका लुक कैसा आ रहा है, जैसे मैंने साइड में दो चूड़ियाँ लगा रखी हैं, बीच में एक बड़ा कंगन लगाया हुआ है। एक्चुअली ये चूड़ी कंगन नहीं है, बल्कि चूड़ी और कंगन का कॉम्बिनेशन एक कंगन है। सो फ्रंट से कुछ ऐसा सा नज़र आएगा, सामने से कुछ ऐसा सा नज़र आएगा। सिंगल कंगन बहुत अच्छा लगेगा, डबल कंगन भी बहुत सुंदर लगेगा। बट मुझे दो नहीं, दो ही लेने थे। अब मुझे दो लेने के बाद मुझे ऐसा लग रहा है मुझे इसके दो और ले लेने चाहिए। <laughs> ये दो पहनने पे ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं ना, है ना। तो मुझे लग रहा है कि अब मैं इसके दो और ले लूँगी। ले लूँ, पहले ले लेना चाहिए तो <laughs> अब मैं देखूँगी, अगर जाऊँगी ना तो फिर ले लूँगी। तो मैंने ये कहाँ से लिए? तो ये सारी चूड़ियाँ मैंने अमीनाबाद से ख़रीदी हैं। अमीनाबाद में गड़बड़ झाले से। तो गड़बड़ झाला क्या है, जो लोग गड़बड़ झाले का मतलब वो कोई बेकार जगह नहीं है, एक छोटी सी मार्केट है, उसका नाम है। वहाँ चूड़ियाँ, ज्वेलरी, मेकअप, इस टाइप के जो मतलब सैनिटरी टाइप के आइटम भी वहाँ मिल जाते हैं। सो जो लखनऊ से वो समझ रहे हैं गड़बड़ झाला क्या है, तो आप वहाँ से परचेज़ कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा सावधानी के साथ। सौ रुपये की चीज़ के पाँच सौ बता देते हैं, फिर आप झगड़ा करेंगे तब जाके कहीं आपको सौ रुपये में देंगे। सो मुझे भी ये कंगन उन लोगों ने आठ सौ रुपये के बताए थे, ठीक ना। तो इस बस आप समझ लीजिए ऐसे। तो दोस्तों मुझे लग रहा है कि मैं इनके दो कंगन और ले लूँ। आप लोगों को क्या लग रहा है ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, कैसा लगा आपको हॉल ये भी बताइएगा। और बट सावित्री की सारी तैयारियां हो गई हैं, कल मेरा व्रत रहेगा, सो ये वीडियो मैं इसीलिए आज शूट कर रही थी। और बकाया के कपड़ों के लिए अगर कहें तो मैंने आपको बताया कि मैंने साड़ी इस बार नहीं ख़रीदी है और कुर्ती जो है वो मैंने ली है कई सारी, सो उनका हॉल ज़रूर आने वाला है, आप लोग वॉच करिएगा। और आशा करती हूँ वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो देन वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, फ्रेंड एंड फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलें। मैं मिलती हूँ विद न्यू वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय।